जैश्री महांकाल हर हर महादेव दोस्तों आप सभी का आपके अपने चनल में एक बार फिर से बहुत स्वागत है आपका बहुत आभार है देव गुरु ग्रहस्प्वती वक्री होने वाले हैं और बारा सालों बाद ये महासायोग बनेगा जिससे त्रिकोन राजयोग दिर्मित हो रहा है जिन जातकों के जीवन में कहीं सारी तकलीफ है परिशानी है और बहुत से चीज़े जो अनस्टेबल चल रही थी उन जातकों के लिए वीडियो देखना बहुत ज़्यादा जरूरी है और जो अभी किसी ने किसी परिशानी में से जूज रहे हैं कोई भी उनके जीवन में भी तक कोई सफलता नहीं मिल पाए जीवन में कुछ चीज़े अच्छी नहीं हो पाई उन्हें ये वीडियो जरूर देखना चाहिए क्योंकि ये जो भ्रहस्पती का बदलाव है ये अपने आप में एक बहुत बड़ा बदलाव है जिसके बारे में जितना समझा जाए जितना observation किया जाए बहुत कम है इसलिए वीडियो को पूरा देखकर आप अपने बारा साल की जो पीछे चीज़े छूट चुकी हैं बारा साल में जो जीवन में नकारत्मक्ता, negativity और आप परिशान चल रहे हैं आप उन सभी परिशानियों से बाहर आने की संभावनायक पर कैसे आएंगे, क्या होगा इस सभी इस पूरी वीडियो देखने के बाद आपको समझ आएगा उससे पहले एक निवेदन है कि चनल को सबसे पहले आप सब्सक्राइब करें बिल आइकोन को प्रेस करें, कमेंट्स में लिके हर हर महादे और जैशू शंभो और पूरा वीडियो देखने के बाद जरूर बताए वीडियो आपको कैसा लगा अगर आपके मन में कोई प्रशन है या आपने प्रशनों के जवाब चाहते हैं अपनी कुंडली से जुड़े हुए तो स्क्रीन को पर हमारे नंबर चल रहे हैं आप वाटसप पर अपोइंट्मेंट ले फिर बात करें उसका फीस लागू है दोस्तो सबसे पहली बात कि इस बदलाव से अक्टूबर, नौंबर, डिसंबर, जन्वरी, फर्वरी और मार्च ये जो छे महिने हैं जो कि समय आज से शुरू हो चुका है इस अक्टूबर से शुरू हो चुका है इसमें ये प्रभाव लागू होगा और ये जो प्रभाव है ये आ पुत्र है और पुत्री चाहते हैं तो इन जातकों के लिए यह सबसे बेस्ट बेस्ट टाइम रहेगा दूसरा जो नी संतान है उन्हें भी संतान के योग बनेंगे और संतान होने की संभावना है बहुत अत्तक हो जोगी यह बदलाओ 12 सालों बाद हुआ है परिशानी और दुखी देखा है तो उनके जीवन में यह एक बदलाओ का चण है अब सब चीजे बदल जाएगे चाहें नोकरी हो, रोजगार हो, धन हो, संपत्ती हो जमीन और आस्मान का फरक आपके जीवन में आने वाला है यह मैं दावे से बात कह रहा हूँ चोथा, कि जो धन बहुत दिनों से कहीं निवेशित था जो फसा हुआ था, वो धन आपको मिल जाएगा जो बहुत सालों से, बहुत महिनों से और इसमें यह भी हो सकता है कि कुछ धन ऐसा होता है कि हमें पता ही नहीं होता है कि यहां हमारे पिता की संपत्ति थी, उस तरह की संपत्तिया भी मिलने की संभावना होती है, पत्ति बत्नी के पीछ अगर कोई तराविक माहोले या वो दोनों के बीच विच्छेद हो रहा है, यह विच्छेद, एक सहर्स विच्छेद होता है इस बहुत बड़ी उपलब्धिया मिलेगी, जो अध्यात्म के विशे पर जीवन में कुछ अच्छा करना चाते हैं, उनके लिए, और जो भी जाता स्ट्रगल कर रहे हैं, साइस दिक्षा से, रोजगार से, या कॉम्पेटिशन की तियारी कर रहे हैं, तो उन से भी जात्म के लि करने का समय हैं, तो जो भी आपके समस्या हैं, उन्हें आप बेट कर, शान्त मन से, अपना स्वार्थ छोड़ कर, समाधान की कोशिच करें, पुरे ग्रह आपके पक्ष में होगा, बीच का रास्ता निकल जाएगा, और आपकी चीज़े सब अच्छी हो जाएगी, जिससे प बहार आएगे मन्थन वार, वो आपके आगामी जीवन में हमेशा इस्थिर रहेगी, और आपको गुरु के आसीष मिलेंगे, आशिरवाद मिलेंगे, जो यूगो यूगो तक आपकी पीडिया जिस चीज़ को सकारत्मक फायदा उठाएगी, बस आपको अपने गुरु मंत साथ शेयर जरू करना, अपनी कुल्डी का विशलिशन अगर करवाना चाहते हैं, तो प्लीज स्क्रीन पर नमबर चल रहे हैं, वोटसप पर एक बार अपोइंट मेंट लेकर बात करें, ओम नमस्यूर।